हेलो ट्रेंट्स कैसे हैं आप सब लोग मेरे चैनल पर आप सब का स्वागत है आज हम टू कलर का एक पैटन बनाएंगे यह बहुत इजी पैटन है बच्छोग श्याटर के लिए बनाने के बाद काफी अच्छा लगता है और बनने में काफी इजी है तो चली शुरू करते हैं मेला फंदा हम उतारते हैं अब हम दूसरा कलर लगाएंगे इसमें अब हम एक फंदे को दो बार लपेट कर बुनेंगे तीन फंदे हमें इससा लपेट के बनाने है एक फंदे को हम उतारेंगे फिर से फिर हम तीन फंदे दो बार लपेट कर बुनेंगे का में बसक को कि एक फंदे को उतार लए लिए फिर म error कि फेचे क्लिने और भी फंदे को हम एसे उतार लेंगे अब हम आगे बैक साइड, बैक साइड में पहला फंदा उतारेंगे, अब ये तीन फंदे हम अपने खोल लेंगे, तीन फंदे ये देखिए, अब ये जो दो फंदे हैं, इसके नीचे से इस फंदे को निकालेंगे इस तरह से, अब हम इस फंदे को बुनेंगे, तीन फंदे रूटे बुनेंगे, फिर इस फंदे को उतार लेंगे, आव इए तीन फंदे खोलेंगे हम, यह दो फंदे इसके उपा से उतार की यह इसके अंदा से निकालेंगे, आव इन तीन फंदों को बुनेंगे इस फंदे को उतार लेंगे, तीन फंदे खोलेंगे फिर से, दो फंदे के अंदा से एक फंदे को निकालेंगे, अब हम तीन फंदे बुनेंगे, दाश का पंदा हम उतार लेंगे, आप देखे ही हमारी पीसे सलाई आ गई है, इसमें हमें क्या करना है इसमें सब फंदे बुनने हैं हमें को सारे फंदे बुन के सलाई कम्प्लीट करते हैं इस तरह से सीधा सीधा बुनेंगी अब यहारी चोथी सलाई आ गए इधा से इस सलाई को हम सीरा सीरा बनेंगे पूरे सलाई सीरी सीरी बनेंगे उटी करब से यह देखे मैंने यह हमारी चार सलाई का पैटन है चार सलाई कम्प्लीट हो चुकी है तो इस तरह से यह पैटन बना है जब दुबारा सुरू करेंगे तो इसमें बदलना कुछ नहीं है एक पहले खंदा उतार लेंगे दूसरे खंदे को फेशे तीन खंदे और हम दो दो बाल लपेट कर बना लेंगे एक खंदे को उतारेंगे तीन खंदे लपेट कर बना लेंगे एक खंदे को उतार लेंगे फेशे अगले तीन खंदे लपेटेंगे और इस खंदे को उतार लेंगे प्रेशे इस फंदे को उता रहेंगे, तीन फंदे में खोलेंगे हम ये ये दो फंदों के अंदर से इस फंदे को निकालकर उड़ा बोनेंगे तीन फंदे है कि यह एक खंड को उटारेंगे कि फिर से तीन खोल लेंगे हम कि ए दो खंडों के अंदा मी निकालेंगे एक फंदे को उतार लेंगे फिर तीन फंदे खोलेंगे फिर ये दो फंदों भी नीचे से अंदर से फंदा निकालेंगे तीन फंदे हम अपने बुलेंगे इस फंदे को उतारेंगे अब ये इधार से इस कलार से पुरी सलाई सीधी सीधी बनाएंगे कितना इजी पैटन है यह देशी इस तरह से बना है अब बैक साइड से इस अलाई को फिर से हमीजा सीटा बनेंगे बनेंगे पूरी सलाई उतारेंगे ऐसे बनते लिए तो यह हमारा पैटन दो बार रिपीट हो चुका है अब देखे यह इस तरह से बना है ऐसे बन जाएगा तो आगे आगे बनाएंगे तो यह देखेगा पैटन इस तरह से बन कर आएगा तो आज का मेरा पैटन यह था पसंद आए तो प्रे लाइक किए सब्सक्राइब किए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ क्याएब झाल झाल